आप लोगों का आज के नए वीडियो में। दोस्तों आज हम लोग जो चैप्टर नंबर सेवन पढ़े थे, ठीक है, तो चैप्टर नंबर सेवन में हम लोग जो सेवन पॉइंट वन का यानी प्रश्नावली 7.1 का हम लोग जो कॉन्सेप्ट है उसको पढ़ चुके थे और आज हम प्रश्नावली 7.2 का कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे और मोस्ट इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन है एग्जाम में डायरेक्ट फंसता है, ठीक है। तो एग्जाम में आपका क्या है, एग्जाम में आपको क्या है डायरेक्ट ही क्वेश्चन मिलने वाले हैं, ठीक है, डायरेक्ट आपको क्वेश्चन मिलने वाले हैं, तो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है ये आपको वीडियो, ठीक है। इसमें दो टाइप, टोटल कितने टाइप है, दो टाइप के क्वेश्चन बनने वाले हैं। इन दोनों टाइप को अगर आप पढ़ लेते हैं तो एग्जाम में क्या इस चैप्टर से जितने भी क्वेश्चन मिले बनेंगे वो आप आसानी से इसको सॉल्व कर ले जाएंगे, ठीक है। तो चलिए जानते हैं जो कॉन्सेप्ट है इसको पढ़ लेते हैं, ठीक है। तो आप लिए, आप लोगों की सुविधा के लिए तो थोड़ा सा आपको कहीं इम्प्रूव किया गया है जिससे आपको, आपको लिख लिख कर बताया जाएगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें क्या है कि एरिया निकालना है, दो कर्व के बीच के क्या निकालना है आपको, एरिया निकालना है। तो पहला जो आपका कॉन्सेप्ट है आपका है, पहला जो आपका कॉन्सेप्ट है, मान लीजिए जो पहला कॉन्सेप्ट क्या है, जब, जब क्या एफ एक्स इजक्वल टू दिया रहा है, कोई फंक्शन आपको दिया y is equal to f x दिया रहा है, क्या दिया रहा है, वाई इजक्वल टू आपका एफ एक्स दिया रहा है, ठीक है। तो y is equal to f x दिया रहा है और कहे, और क्या कहे, कहे x is equal to x is equal to a से, x is equal to a से x is equal to b के बीच का क्षेत्रफल बताइए, बीच का क्षेत्रफल बताइए, ठीक है। इस टाइप के क्वेश्चन पूछने वाले थे। तब आपको क्या करना है, सिंपल सा आपको कोई भी आपका इक्वेशन, कोई भी समीकरण दिया गया रहे उसको हम क्या है y is equal to f x के फॉर्म में कन्वर्ट कर लेंगे पहले, ठीक है। उसके बाद जो एरिया का सूत्र बनेगा, एरिया is equal to क्या होगा, x is equal to a से x is equal to b के बीच में बना है ना, तो इंटीग्रेशन आप ए से बी तक, इंटीग्रेशन आप ए से बी तक आपका क्या हो जाएगा, वाई डी एक्स हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका फार्मूला बन जाएगा, इंटीग्रेशन आप ए से बी तक, इंटीग्रेशन आप ए से बी तक या आप बी से ए तक बोलिए, वाई डी एक्स बोलिए, ठीक है। तो जब भी आपका कोई इक्वेशन दिया रहेगा, जब भी आपका कोई इक्वेशन दिया रहेगा एक्स इक्वल टू ए से एक्स इक्वल टू बी तक बोले और इसके बीच का क्षेत्रफल बोले, तो आपको इस समीकरण का उपयोग करना है, ठीक है। अभी इस पर एग्जाम्पल करेंगे तो आपको आसानी से समझ में आ जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन जब सॉल्व हो जाएगा तो आसानी से आप समझ पा जाएंगे, ठीक है, क्लियर है। चलिए अब इसका अगला जो दूसरा जो कॉन्सेप्ट है उसको देखिए, concept number two. Concept number जो टू का आ रहा है आपका, दो इक्वेशन अगर दे दिया जाए, जैसे फॉर एग्जांपल अगर दे दिया जाए आपका y one is equal to f x, y one is equal to क्या दे दिया गया, y one is equal to f x दे दिया पहला इक्वेशन, ठीक है, पहला इक्वेशन दे दिया। दूसरा इक्वेशन ये दिया जाए अगर y two is equal to दे दिया जाए आपका क्या है, एफ आपका दे दिया, मान लीजिए फाइव एक्स दे दिया जाए, ठीक है, दूसरा इक्वेशन फाइव एक्स दे दिया, ठीक है। अब कहे इन दोनों के बीच का क्षेत्रफल बताइए, ठीक है, इन दोनों के बीच का क्षेत्रफल बताइए और जो लिमिट कहेगा आपका x is equal to a से x is equal to b के बीच का क्षेत्रफल बताइए, x is equal to b बी के बीच का क्षेत्रफल बताइए, बीच का क्षेत्रफल बताइए, ठीक है। तो आपका क्या है दूसरा कॉन्सेप्ट समझिएगा, जब दो वक्र दिया रहे, मान लीजिए y one equal to f x, y two equal to five x, ठीक है, तो एक्स इक्वल टू ए से एक्स इक्वल टू बी के बी के बीच का जो क्षेत्रफल का फार्मूला होगा, क्या फार्मूला होगा, तो पहला अगर एक इक्वेशन था तो हम तो वाई डी एक्स करते थे, integration of y d x, same as it is वही आपको यहाँ पर भी करना है, लेकिन यहाँ पर दो दो इक्वेशन है, दो इक्वेशन है, तो ए is equal to हो जाएगा आपका एरिया is equal to हो जाएगा, क्या फार्मूला आपका हो जाएगा, एरिया is equal to हो जाएगा आपका जो फार्मूला integration of integration of a से बी तक, इंटीग्रेशन ऑफ ए से बी तक y one minus y two, y y one minus y two d x, clear. इस तरह से आपको करना पड़ेगा, ठीक है। अभी अब आइए हम इसके साथ इसी पैटर्न पर बेस्ड हम सवाल देखते हैं जिससे आपको आसानी से समझ में आ जाने वाला है, ठीक है। तो ये आपका क्या है फार्मूला है, ये आपका फार्मूला है, तो इसको आप याद कर लीजिए, क्लियर। चलिए आई होप यहाँ तक क्लियर हुआ होगा, ठीक है। अब आते हैं हमें जो 7.2 का जो प्रश्नावली क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, ठीक है, जो कि इंपॉर्टेंट जो है सब कुछ सॉल्व किया जाएगा, तो एग्जाम में आपको डायरेक्ट फंसने वाला है, ठीक है। तो इसको यहाँ तक ये आपको आई होप क्लियर हुआ होगा, ठीक है। अब आइए क्वेश्चन पर देखते हैं क्वेश्चन। चलिए तो क्वेश्चन जो आपका दिया है, मान लीजिए पहला जो 7.1 का पहला ही क्वेश्चन देखिए, सॉरी 7.2 का पहला क्वेश्चन, क्वेश्चन क्या कर रहा है आपका, वक्र, वक्र एक दिया है, वक्र y is equal to m x, y is equal to m x, आप लोग भी बुक भी ओपन कर सकते हैं। X is equal to x अक्ष, एक्स अक्ष एवं x is equal to two, x अक्ष एवं x is equal to two के बीच का क्षेत्रफल एक्स अक्ष कह रहा है, क्या बोल रहा हूँ इसको पहले समझिएगा, इसको भी कह रहा है एक्स अक्ष, ठीक है, एक्स अक्ष तथा एक्स अक्ष तथा x is equal to two, x equal to two के बीच का क्षेत्रफल, के बीच का क्षेत्रफल बताइए, ठीक है, तो क्षेत्रफल बताइए, ठीक है। एक क्वेश्चन आपको बोल रहा है, ठीक है, एक क्वेश्चन आपको कह रहा है कि इसका मान लीजिए कोई इक्वेशन जो दिया है y equal to m x दिया है, एक्स अक्ष तथा एक्स इक्वल टू टू के बीच का क्षेत्रफल बताइए, ठीक है, ये आपको क्वेश्चन बोल रहा है, ठीक है। अब इसको कैसे सॉल्व करेंगे आइए देखते हैं। तो इसको जो सॉल्व करेंगे आप सॉल्व देखिए करिए तो कैसे सॉल्व होगा, यहाँ पर देखिए, देखिए हम सबसे पहले बताए थे क्या, जब एक इक्वेशन दिया रहा है तो आपको क्या करना है, लिमिट आपको क्या दिया, एक्स अक्ष का आ रहा है ना, मतलब एक्स इज एक्स का एक लिमिट है एक्स इक्वल टू जीरो होगा और दूसरा क्या होगा एक्स इक्वल टू टू यहाँ पर आपको दिया हुआ है, ठीक है, एक्स इक्वल टू टू दिया हुआ है, ठीक है। तो हम क्या बताए थे आपको, जो क्षेत्रफल का सूत्र क्या बताए थे, क्षेत्रफल इज इक्वल टू आपका इक्वेशन जो दिया है y equal to m x दिया है, एम एक्स ये आपका क्या है इक्वेशन दिया है, ठीक है। तो y equal to m x आपका इक्वेशन दिया है, ठीक। अब जो आपका क्षेत्रफल होगा, आपका जो क्षेत्रफल होगा यहाँ पर देखिए, चलिए तो आपका जो क्षेत्रफल का फार्मूला क्या होगा, क्षेत्रफल का फार्मूला इंटीग्रेशन आप इंटीग्रेशन आप जीरो से ए से बी तक था, मतलब जीरो से दो तक, तो जीरो से दो तक वाई डी एक्स यही बताए थे, जीरो से दो तक वाई डी एक्स, तो वाई का मान कितना है आपका एम एक्स है, तो वैल्यू यही आप वाई पर रख दीजिए, ठीक है। तो जीरो से दो तक वाई डी एक्स, वाई का वैल्यू आपका एम एक्स है, क्लियर। तो चलिए रख देते हैं, तो ए इज इक्वल टू क्या हो गया आपका, A is equal to integration of zero से टू तक वाई का मान क्या था आपका एम एक्स, एम एक्स था और डी एक्स है, ठीक है। एम कांस्टेंट है, एम को बाहर कर लेंगे तो एम को बाहर कर लिए आपका क्या हो जाएगा, सिर्फ सिंपल आपका क्या बचेगा, इंटीग्रेशन ऑफ जीरो से टू तक एक्स डी एक्स यही बचेगा। अब एक्स का समाकलन कर दीजिए तो एम तो बाहर है, इंटीग्रेशन आप एक्स का समाकलन करेंगे तो x square by two, bracket में क्या बचा है आपका जीरो से टू तक लिमिट लगा दीजिए। अब क्या करेंगे, upper limit minus lower limit, m by two बाहर आ जाएगा, ठीक है, एम बाई टू बाहर निकल जाएगा तो एम बाई टू बाहर निकल गया। अपर लिमिट क्या होगा, एक बार एक्स का स्थान पर दो रखेंगे यानी कि दो के पावर दो माइनस दो के पावर दो, जीरो के पावर दो, clear, upper limit minus lower limit, ठीक है, इतना क्लियर हुआ। अब यहाँ देखिए साइड में एम बाई टू क्या हो गया आपका, m by two, m by two और यहाँ दो गुणे m by two into two two या कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा माइनस का जीरो, क्लियर, इतना हुआ। अब यहाँ पर क्या है, फोर में से जीरो यानी कि फोर ही होगा, तो m by two into four, दो से यहाँ दो कटेगा तो सिर्फ क्या हो जाएगा टू एम, यानी आपका टू एम आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो ये आपका एरिया है, तो आप वर्ग कोई इसका यूनिट नहीं दिया है तो वर्ग इकाई आप लिख दीजिएगा, ठीक है। एरिया है तो एरिया इक्वल टू क्या हो जाएगा दो एम, यानी कि टू एम वर्ग इकाई, ठीक है, वर्ग स्क्वायर यूनिट बोल सकते हैं या वर्ग इकाई बोल सकते हैं, ठीक है। तो वर्ग इकाई, इस तरह से आपको क्वेश्चन को सॉल्व करना पड़ेगा, ठीक है, क्लियर है। चलिए तो इसका आंसर होता है इस तरह से जब भी क्वेश्चन दिए तो आपको इस, इसी तरह से क्वेश्चन को सॉल्व करना है, ठीक है। अब आइए एक और इम्पोर्टेंट जो क्वेश्चन उसको देख लेते हैं। ये भी क्या है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देखिए अलग अलग पैटर्न पे आपको क्वेश्चन बता रहे हैं, ठीक है, तो जिससे कि आपको क्या है क्वेश्चन करने में आसानी होगा, ठीक है। जो जिस टाइप के क्वेश्चन पूछते हैं, अभी लास्ट में लास्ट में क्या बताएंगे आपको, यहाँ देखिए लास्ट में आपको दो इक्वेशन बताएंगे, मतलब दो कर्व, जैसे मान लीजिए ये वाला कर्व है, ये आपका एक्स एक्सिस है, ठीक है, यानी कि क्या है ये वाला कौन सा समीकरण है, x square equal to four a y, और ये वाला क्या है समीकरण, ये वाला समीकरण क्या है आपका y square equal to four a x, ठीक है। इन दोनों के बीच के जो घिरा हुआ क्षेत्रफल, ये क्षेत्रफल निकालने के लिए अभी लास्ट में बताएंगे, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर बने रहिएगा, ठीक है। चलिए तो क्वेश्चन नंबर हम कौन सा स्टार्ट करते हैं, अगला नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि एग्जाम में पूछा गया है कई बार, एग्जाम में आपका कई बार पूछा गया है, उसको देखते हैं। पहला जो इसका कौन सा क्वेश्चन है, क्वेश्चन का रहा है x square plus y square is equal to a square, a square का क्षेत्रफल समाकलन विधि से निकालिए, का क्षेत्रफल निकालिए, ठीक है, निकालिए। तो कैसे निकालना है आपको, समाकलन विधि से, आप समाकलन विधि पढ़ रहे हैं, समाकलन विधि से आपको निकालना है, ठीक है। ये आपका क्वेश्चन रहा, ठीक है, ये आपका क्वेश्चन रहा। अब आइए चलिए हम निकालते हैं इसको समाकलन विधि से इसका क्षेत्रफल, क्लियर। चलिए तो यहाँ पर देखिए ये आपका क्या है, ये किसका समीकरण है, आपको देखने को पता चला है। ये जो इक्वेशन है, ये इक्वेशन क्या है, एक वृत्त का इक्वेशन है। वृत्त का इक्वेशन क्या होता है, ये वाला क्या है, ये वृत्त है, इसका इक्वेशन क्या है, इक्वेशन ये क्या है, x square plus y square equal to a square. अब इसका कोऑर्डिनेट अगर बनाएं एक्सिस, तो ये आपका क्या है, ये आपका जीरो जीरो है, जीरो कामा जीरो है, मूल बिंदु है, और ये क्या है इसका रेडियस, यहाँ तक इसका क्या है रेडियस, इसका इसका निर्देशांक क्या होगा, एक इसका जो निर्देश एक्स अक्ष पर ए दूरी चला, वाई अक्ष पर जीरो, ए कामा जीरो, और इसका भी निर्देशांक क्या होगा, जीरो कामा ए होगा, क्लियर।
इतना क्लियर। तो हमको क्या निकालना है, हमको निकालना है जो, अब इसका तो कहेंगे आप लिमिट नहीं दिया, तो लिमिट भी यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है। इस टाइप के क्वेश्चन को आप समझ लीजिएगा कि इसका लिमिट क्या होगा, ठीक है। तो एक्स एक्सिस से यहाँ पर क्या है, ए दूरी पर है, जैसे यहाँ पर ए स्क्वायर दिया है ना, तो इसी तरह से क्वेश्चन भी यहाँ पुटअप कर सकता है, ठीक है। अगर आपको ए स्क्वायर नहीं दिया, अगर क्वेश्चन पूछे, जैसे क्वेश्चन ये भी कह सकता है x x square plus y square equal to पच्चीस, ठीक है, x square plus y square equal to पच्चीस, तो सेम इसी पैटर्न पर ए भी लगेगा, ठीक है, इसी की तरह ए भी लगेगा। कैसे लगेगा इसको देखिए, तो यहाँ पर आप क्या कर देंगे, x square plus y square equal to आपको क्या पाँच का स्क्वायर, सेम पैटर्न पर हो गया, मतलब ए इक्वल टू मिल गया आपको क्या पाँच, ठीक है। तो लेकिन ए इक्वल टू आपको पाँच मिल गया, लेकिन जब आप इस, अगर इस क्वेश्चन की बात करें तो आपको जो फार्मूला लिमिट का लगाना है तो जीरो से ए तक लगाना है, जीरो से ए तक वाई डी एक्स लगाना है। लेकिन जब आपका क्या है ए की वैल्यू यहाँ पर पाँच है, जब आप इस तरह से इक्वेशन देगा तो आपको इक्वेशन क्या लगेगा, इंटीग्रेशन आप जीरो से पाँच तक, ठीक है, इस तरह से आपको सॉल्व करना है, ठीक है, क्लियर। यहाँ तक I hope आपको क्लियर हुआ हुआ, ठीक है। चलिए तो इतना समझ में आया, चलिए इतना I hope आपको समझ में आ गया हो। अब आते हैं अपने क्वेश्चन पर, आप लोग इस तरह से क्वेश्चन को सॉल्व करिएगा, ठीक है। चलिए तो क्वेश्चन क्या है आपका, इसको देखिए, तो क्वेश्चन आपका जो है x square plus y square equal to a square, ठीक है। तो आपको यहाँ पर क्या है, आपका मेन उद्देश्य यहाँ पर है कि y का वैल्यू निकालना, ठीक है। तो y का वैल्यू कैसे निकलेगा, y का वैल्यू, अब यहाँ पर y की वैल्यू जो निकलेगा आपका इक्वेशन है आपका x square plus y square is equal to a square. Y की वैल्यू कैसे निकलेगा, y की वैल्यू को y को सेम रखिए, इसको पक्षांतर कर दीजिए, तो मतलब वाई स्क्वायर इक्वल टू हो जाएगा आपका a square plus, sorry plus नहीं होगा, ए स्क्वायर माइनस हो जाएगा, ठीक है, a square minus x square, ठीक है। ए वाला यहाँ पर प्लस इधर आएगा तो माइनस हो जाएगा, ठीक है, ए स्क्वायर माइनस। अब वाई इक्वल टू क्या है, मेरा तो मेन उद्देश्य वाई डी एक्स होता है ना, जो क्षेत्रफल का होता है वाई डी एक्स होता है, तो वाई इक्वल टू हो जाएगा अंडर रूट में, अंडर रूट में a square minus x square, clear, और यहाँ लास्ट में डी एक्स हो जाएगा, ठीक है, क्लियर है। अब इसका समाकलन आपको कर देना है, तो ये तो आपका y की वैल्यू निकला, ठीक है। अब जो क्षेत्रफल का समीकरण जो होता है, क्षेत्रफल का सूत्र, उसको देखिए, ठीक है। तो आपका जो इक्वेशन है x square plus y square is equal to a square के लिए लिमिट जो होगा, लिमिट क्या होगा आपका, जो लिमिट होगा एक्स इक्वल टू यहाँ पर क्या है इसका कोऑर्डिनेट ए कामा जीरो, तो मतलब यहाँ से एक्स इक्वल टू क्या हो गया, ए हो गया, x equal to a zero होता है, मतलब इतना हमको निकालना है, ठीक है। एक्स इक्वल टू ए से एक्स इक्वल टू जीरो से एक्स इक्वल टू ए तक के बीच का क्षेत्रफल आपको निकालना है, ठीक है। एक्स अक्ष, तो एक्स अक्ष क्या क्या है, यही है एक्स अक्ष, ठीक है, ए एक्स अक्ष है, ए वाई एक्सिस है, ठीक है। तो चलिए लिमिट देख लीजिए इसका क्या होगा। तो लिमिट जो आपका होगा तो क्या फार्मूला क्या होता है, इंटीग्रेशन आप जीरो से लेकर ए तक, ठीक है। तो इस वाले समीकरण यानी सर्किल वाले में जब भी आपको कहे तो जीरो से ए तक y d x, y d a equal to area equal to zero से ए तक y d x, clear. Y का वैल्यू क्या है आपका, वाई का जो वैल्यू है अंडर रूट में a square minus x square, ठीक है। तो इंटीग्रेशन आप Integration of. तो अब आपका देखिए यहाँ पर एक थोड़ा सा समझिएगा कैसे कह रहा है, एक्स एक्सिस बोला है ना, एक्स एक्सिस, क्लियर। तो एक्स एक्सिस जब बोल रहा है तो आपका जो आपका जो इक्वेशन हो गया मतलब क्या है कि ये एक पूरा वृत्त है, पूरा वृत्त है ना, एक्स इक्वल टू ए तक, मतलब यहाँ भी x equal to minus a है, क्लियर। तो पूरे वृत्त का आपको क्षेत्रफल निकालना है। सीधे क्वेश्चन में बोला है कि x square plus y square equal to a square, सीधे क्वेश्चन बोला है x square plus y square equal to a square का समाकलन ज्ञात कीजिए। तो अभी तो हम लोग इतना ही निकालना है ना, यानी कि जो आपका एक एरिया का होगा उसका चार गुना होगा। तो एक एरिया का जो क्षेत्रफल होगा आपका क्या है, जीरो से ए तक वाई डी एक्स होगा, क्लियर। लेकिन इन सभी का जो क्षेत्रफल होगा, इन सभी का जो क्षेत्रफल होगा उसका वैल्यू क्या होगा, इन सभी का जो क्षेत्रफल होगा इसका जो वैल्यू क्या है चार गुना हो जाएगा, इसके चार गुना होगा, इसलिए यहाँ पर चार का मल्टीप्लाई कर देंगे, क्लियर। इसलिए यहाँ पर चार का मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपका क्या हो जाएगा, फोर जीरो से ए तक वाई का मान क्या है आपका अंडर रूट में, अंडर रूट में कितना है a square minus x square, a square minus x square d x है, क्लियर, इतना है। अब यहाँ चार गुना है, अब इसका क्या कर दीजिए, समाकलन कर दीजिए। तो समाकलन कैसे करेंगे, आपका फार्मूला जो एक होता है सेम यही फार्मूला आपको नोट करना है, चार गुना है चार लिखिए ब्रैकेट लगा दीजिए, ठीक है, चार गुना है चार लिखिए ब्रैकेट, क्या होता है आपका अंडर रूट में a square minus x square का समाकलन क्या होता है, एक्स बाई टू, क्या होता है आपका x by two, x by two under root में, अंडर रूट में a square minus x square, और यहाँ पर माइनस है तो माइनस लगाएंगे, क्लियर, नहीं यहाँ पर प्लस होगा, ठीक है, यहाँ पर प्लस होगा, ठीक है, एक्स बाई टू अंडर रूट में a square minus x square plus a square by two, a square by two sine inverse x by a, sine inverse x by a, ठीक है, sine inverse x by a zero से कितना है, जीरो से आपका ए है, ठीक है, ये आपका इक्वेशन बनेगा, ठीक है। जब इसका समाकलन आप करेंगे तो यही बनेगा, यानी फोर तो बाहर है, फोर बाहर आएगा, और यहाँ पर क्या हो जाएगा ब्रैकेट में x by two a square, a square minus x square plus a square by two sine inverse x by a, clear. ये फार्मूला ही है, आप चैप्टर नंबर जो फाइव है उसको पढ़ेंगे आपको आसानी से समझ में आएगा, ठीक है। अब क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप आपको क्या करना है, upper limit minus lower limit, क्या करना है आपको, आपको जो करना है upper limit minus lower limit, ठीक है। अपर लिमिट ए है, लोअर लिमिट जीरो है, तो एक बार हम एक्स के स्थान पर ए रखेंगे, एक बार हम जीरो रखेंगे, चलिए रख देते हैं, क्लियर। चलिए तो क्या रखेंगे, आपका क्या है यहाँ फोर है, ब्रैकेट लगाइए, फोर है ब्रैकेट लगाइए, एक्स बाई टू था ना, तो मतलब एक बार हम ए पहले ए रखेंगे तो a by two under root में a square, a square minus x के स्थान पे ए रखना है, तो यानी कि ए स्क्वायर ए भी हो गया, क्लियर, ए स्क्वायर ए भी है प्लस दूसरा क्या है form plus a square by two है, ए स्क्वायर बाई टू लिखे, sine inverse, sine inverse x by a है, ठीक है। तो एक्स का मान क्या है, ए रखेंगे बाई ए ऑलरेडी है, अपर लिमिट हो गया माइनस लोअर लिमिट भी अब रखेंगे, तो चार तो बाहर था, चार इसमें भी गुणा कर देंगे, चार इसमें भी गुणा करेंगे। अब लोअर लिमिट जैसे यहाँ पर एक्स था, एक्स था तो मतलब यहाँ पर जैसे ही आप एक्स बाई टू था ना, तो यहाँ पर क्या था, ऊपर एक्स बाई टू था, ठीक है, एक्स बाई टू था, यहाँ पर देख सकते हैं एक्स बाई कितना है, एक्स बाई यहाँ पर टू है, मतलब एक्स बाई टू, तो जीरो रखेंगे तो एक टोटल वैल्यू जीरो हो जाएगा। जीरो को किसी संख्या से गुणा करेंगे तो जीरो हो जाएगा। अगर यहाँ का अगर जीरो रखते हैं जीरो तो टोटल वैल्यू जीरो, और यहाँ पर भी जो अगर जीरो रखते हैं तो साइन इनवर्स जीरो यानी कि जीरो का मान, तो ये भी वैल्यू जीरो हो जाएगा, ठीक है। यानी कि मेरा सभी वैल्यू क्या हो जाएगा, जीरो होने वाला है, क्लियर। तो सभी वैल्यू मेरा आपका क्या है, जीरो होने वाला है। तो इसको देखिए आप यहाँ पर क्या है, यहाँ पर हम जीरो लिख सकते हैं, ठीक है। अपर लिमिट जब जीरो रखेंगे टोटल वैल्यू जीरो हो जाएगा, ठीक है, क्लियर। चलिए अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, आपका जो आंसर आने वाला है, यहाँ देखिए, अब यहाँ पर देखिए गुणा भी कर दीजिए, ठीक है। यहाँ पर गुणा अगर करते हैं आप तो क्या मिलेगा, फोर, तो फोर को ऐसे ही रखने दीजिए, A by two, A by two, A by two. अब देखिए A square minus A square मतलब जीरो, यानी कि यहाँ पर जीरो हो जाएगा, प्लस यहाँ पर क्या हो जाएगा, A square by two, A square by two sine inverse, अब ए से ए कट जाएगा, साइन इनवर्स वन हो जाएगा, साइन इनवर्स एक हो जाएगा, ठीक है, ब्रैकेट क्लोज कर दीजिए, क्लियर, कितना क्लियर है। अब ये वाला वैल्यू तो जीरो हो जाएगा, तो जीरो लिख दीजिए, यानी कि फोर तो बाहर ही रहने दीजिए, और यहाँ पर बचेगा ए स्क्वायर बाई टू। अब यहाँ पर देखिए साइन इनवर्स, साइन इनवर्स यहाँ पर क्या हो जाएगा, वन का वन किसका वैल्यू होता है, वन जो वैल्यू होता है आपका साइन पाई बाई टू का मान होता है, ठीक है। तो यहाँ लिख सकते हैं sine pi by two, clear, इतना लिख दिए। अब यह साइन इनवर्स से साइन कट जाएगा, साइन इनवर्स से साइन कटेगा तो बचेगा क्या सिर्फ, और यहाँ पर क्या है दो से चार में डिवाइड करेंगे तो दो बार में जाएगा, ठीक है, यानी जो बचेगा आपका two A square into pi by two यही बचेगा। साइन इनवर्स भी ए भी कट गया, ए भी कट गया, तो अब दो यहाँ दो बचा, दो A square pi into pi by two यही बचा, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर लिख दीजिए, तो क्या बचा आपका दो A square into pi by two, clear, pi by two. अब यहाँ टू से टू भी कैंसिल हो गया, आपका क्या आंसर आया पाई ए स्क्वायर, ठीक है, तो पाई ए स्क्वायर हो गया, ठीक है, ये आपका आंसर, ठीक है। तो वर्ग इकाई, तो वर्ग इकाई तो, तो आप लोग पढ़े भी होंगे वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, वृत्त का जो क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर होता है ना, यही होता है ना पाई आर स्क्वायर. तो ये क्या था यहाँ, ये यहाँ पर त्रिज्या ही तो था, ये त्रिज्या ही था। जब मेरा ये त्रिज्या था तो पाई ए स्क्वायर हुआ, लेकिन जब आर त्रिज्या होता है तो पाई आर स्क्वायर होता है, ठीक है। इसी तरह से जब यहाँ पर कोई और वैल्यू दिया रहेगा ए के स्थान पर, तो वो यहाँ ए के स्थान पर वो वैल्यू आ जाएगा, ठीक है, तो वही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है, क्लियर। तो ये आपका फाइनली आपका आंसर है इस टाइप के क्वेश्चन को, ठीक है। अब एक टाइप का और क्वेश्चन बनता है उसको भी देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट वो भी है, ठीक है। चलिए।
चलिए तो इस क्वेश्चन को देखिए, इस क्वेश्चन नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्या है, इस क्वेश्चन पर भी आधारित बहुत क्वेश्चन पूछते हैं। ये क्या आप दीर्घवृत्त से रिलेटेड आपका क्वेश्चन है, ठीक है। आपका किससे क्वेश्चन रिलेटेड है, दीर्घवृत्त से क्वेश्चन रिलेटेड है। तो आपका जो इस ये क्वेश्चन देखिए, ठीक है, ये वाला क्वेश्चन देखिए, ठीक है, जितने भी टाइप के क्वेश्चन बनने वाले हैं पूरा इस वीडियो में आपको करवा दिया जाएगा, ठीक है। और जो रहा इसका जो नेक्स्ट वाला टाइप उसको भी करवाया जाएगा 7.3 वाला, ठीक है। तो इन तीनों से मिलाकर लगभग आपको क्या है 7.1 से और 2 से 3 से मिलाकर 2 से 3 क्वेश्चन आपको इस चैप्टर से मिल जाने हैं, ठीक है। इस चैप्टर से आपको 2 से 3 क्वेश्चन मिल जाना है। तो चलिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन आपका क्या रहा है, अगला जो क्वेश्चन क्या बोल रहा है उसको चलिए देखते हैं। तो क्वेश्चन आपका क्या है, x square by A square plus y square by B square, y square by B square is equal to one का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, ठीक है। क्या कह रहा है, का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, ठीक है, ज्ञात कीजिए, ये आपका क्वेश्चन बोलिए। अब यहाँ पर क्वेश्चन को समझिएगा, ठीक है, क्वेश्चन किस तरह से पूछ सकता है। ये आपका क्या है, दीर्घवृत्त है, ये दीर्घवृत्त का समीकरण होता है। किसका समीकरण होता है, दीर्घवृत्त का समीकरण होता है। तो क्वेश्चन किस टाइप से आप पूछ सकता है, अगर मान लीजिए एज it is a वाला क्वेश्चन नहीं पूछा तो दूसरा क्वेश्चन कैसे पूछ सकता है। दूसरा जो क्वेश्चन पूछ सकता है आपका सेम एक्स स्क्वायर बाई यहाँ पर देगा पच्चीस का, पच्चीस दे देगा प्लस यहाँ पर दे देगा वाई स्क्वायर इजक्वल टू यहाँ सोलह दे देगा इजक्वल टू वन दे देगा, क्लियर। इस तरह से क्वेश्चन। तो ये इसी पैटर्न पर है, कैसे है अब देखिए, इसको हम लिख सकते हैं एक्स स्क्वायर बाई पाँच का square plus y square by क्या लिख सकते हैं, वाई स्क्वायर बाई यहाँ पर लिख सकते हैं चार का square equal to one, clear. इतना इस तरह से आप लिख सकते हैं, ठीक है, इतना लिख सकते हैं। अब ये देखिए ए का वैल्यू जो आपका पाँच हो गया, अब बी का वैल्यू क्या है चार हो गया, ठीक है। अगर हम इस वाले क्वेश्चन को कर लें, इस वाले क्वेश्चन को कर लें तो आप क्या है कोई भी वैल्यू ए और बी के स्थान पर दिया रहेगा तो उसका आप मान जरूर, क्षेत्रफल जरूर निकाल लेंगे, ठीक है। तो इसलिए इस कॉन्सेप्ट को क्या है टारगेट किया गया है कि मतलब कॉन्सेप्ट पता चल जाएगा तो आप क्वेश्चन उस पर आधारित कर सकते हैं, क्लियर। तो ये कॉन्सेप्ट है। तो चलिए हम पहला इसको देख लेते हैं, ठीक है। चलिए तो इसको हम देख लेते हैं, आई होप आपको क्लियर हो जाएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पर जस्ट ए सेकेंड, चलिए तो इस क्वेश्चन को देखिए, इस क्वेश्चन को देखिए, ठीक है, इस क्वेश्चन को देखिए, ठीक है। अब ये पर ये जानिए कि दीर्घवृत्त बनता कैसे, इसको जानिए। तो दीर्घवृत्त देखिए कैसे बनेगा इसका दीर्घवृत्त, आपका क्या ए वाला एक्सिस है, ये आपका क्या एक्सिस है, ठीक है। एक्सिस का आपका जो दीर्घवृत्त बनता है अंडाकार कुछ इस यूं होता है, ठीक है, इस तरह से होता है दीर्घवृत्त, ठीक है। तो आपको इस तरह से ही बनाना है, ठीक है। और इसका कोऑर्डिनेट क्या होगा, इसका कोऑर्डिनेट जो होगा आपका ए कामा जीरो, मतलब एक्स एक्सिस पर कितना चलेंगे, इसका जो कोऑर्डिनेट होगा एक्स इक्वल टू ए होगा, इसका कोऑर्डिनेट क्या होगा, एक्स इक्वल टू ए होगा, मतलब एक्स एक्सिस पर ए दूरी चले और वाई पे जीरो दूरी चले, और यहाँ पर इसका कोऑर्डिनेट क्या होगा, मतलब जीरो कामा ए होगा। क्लियर, जीरो कामा मतलब क्या है, एक्स एक्सिस पर जीरो दूरी और वाई एक्सिस पर ए दूरी से, मतलब ये डिस्टेंस क्या है आपका ये है। क्लियर, तो आपको क्या कर रहा है, इस ये दीर्घवृत्त का इक्वेशन है तो इनका पूरा का ये क्या है, एरिया पूछ रहा है। तो जो हम फार्मूला अप्लाई करेंगे एक्स इक्वल टू जीरो से ए तक सिर्फ एक भाग का क्षेत्रफल निकलेगा, सिर्फ क्या एक भाग का क्षेत्रफल, लेकिन आपको चारों भाग का क्षेत्रफल निकालना है तो समाकलन में हम चार का गुणा कर देते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले आपका मेन काम क्या है, मेन जो आपका काम है, आपको आपका जो मेन काम है आपको क्या है, वाई की वैल्यू निकालना। ठीक है, तो चलिए वाई की वैल्यू निकालिए, इस समीकरण से वाई की वैल्यू निकालिए। ठीक है, क्लियर। अब इस समीकरण से जब तक आप y की वैल्यू नहीं निकालेंगे आपका आंसर नहीं आ पाएगा। ठीक है, तो y की वैल्यू चलिए निकालिए। चलिए, तो आपका इक्वेशन क्या दिया है, इक्वेशन आपका दिया है x square by a square plus y square by b square is equal to one. ठीक है, अब y की वैल्यू कैसे निकलेगा, इसको इधर पक्षांतर करिए, इसको पक्षांतर करिए इधर। क्लियर, जब आप पक्षांतर करेंगे तो क्या मिलेगा आपको, आपको जो मिलेगा y square by b square is equal to मिल जाएगा आपका वन माइनस, यहाँ प्लस है तो माइनस हो जाएगा, एक्स स्क्वायर बटे ए स्क्वायर। क्लियर, इतना हुआ। अब इसका एलसीएम ले लेंगे, जैसे ही आप एलसीएम लेंगे तो क्या क्या बचेगा आपका, एलसीएम जैसे ही आप लेंगे तो y square by b square, y square by b square equal to क्या है, ए स्क्वायर आपका हो जाएगा a square minus x square by a square. Clear, यही होगा बाई ए स्क्वायर। ठीक है, अब आगे देखिए क्या होगा, अब ए वाला जो बी है इधर आ गया तो इसमें क्या होगा, गुणा हो जाएगा। ठीक है, तो इसको आगे करिए तो वाई स्क्वायर इक्वल टू हो जाएगा y square is equal to b square, b square और क्या हो जाएगा आपका a square minus x square. Clear, a square, a square minus x square अब बटे आपका क्या है ए स्क्वायर होता है, ए होता है, ए हुआ है। ठीक है, आप लोग पीछे भी देख सकते हैं ए हुआ है। ठीक है, मतलब ये जो बी वाला है, बी वाला है गुणा होगा, जैसे ही गुणा होगा बी वाला इसमें, तो ए वाला टोटल वैल्यू क्या हो जाएगा आपका, इसमें गुणा हो जाएगा। ठीक है, तो वही गुणा यहाँ पर किए हैं। क्लियर, चलिए इतना हुआ। अब ये तो y की वैल्यू, अब इसको आगे कर लीजिए, मतलब क्या हो जाएगा वाई स्क्वायर इक्वल टू हो जाएगा आपका b square by a square, b square by a square और आपका हो जाएगा a square minus x square. Clear, अब यहाँ पर देखिए तो y का वैल्यू क्या हो जाएगा, y की वैल्यू जो हो जाएगा आपका अंडर रूट निकलेगा, अंडर रूट निकले तो y की वैल्यू क्या हो जाएगा, इसको अगर अंडर रूट में आप करेंगे तो क्या निकलेगा आपका b by a, b by a under root में क्या बचेगा आपका a square minus x square. Clear, यही बचे, ये तो आपका y की वैल्यू निकला। ठीक है, अब एरिया कैसे निकालेंगे, एरिया के लिए आपको फार्मूला बताया है ना, फार्मूले के अंडर रूट में वाई डी एक्स बताए हैं, integration of y d x, तो अब एरिया के लिए फार्मूला अप्लाई कर दीजिए। तो एरिया इक्वल टू क्या हो जाएगा, एरिया यानी दीर्घवृत्त का एरिया इक्वल टू दीर्घ, अब इसका लिमिट क्या लेंगे, पहले ये जान लीजिए कि इसका लिमिट क्या है। आपका कैसे बनाया था दीर्घवृत्त, दीर्घवृत्त आपका क्यू यू टाइप था, इस तरह इस तरह का था, और इसका कोऑर्डिनेट क्या एक्स इक्वल टू ए था, एक्स इक्वल टू जीरो, और यहाँ पर जीरो कामा जीरो था, ठीक है, इस सेंटर पॉइंट पर, ठीक है, मूल बिंदु जिसको बोलते हैं। तो आपका क्या है, एक्स इक्वल टू जीरो से एक्स इक्वल टू जीरो से एक्स इक्वल टू ए के बीच का हमको एरिया निकालना है, तो मेरा एक भाग का क्षेत्रफल निकलेगा, ठीक है, लेकिन हमको चारों का निकालना है तो आपको चार से गुणा कर देना पड़ेगा। तो एरिया इक्वल टू हो जाएगा आपका फोर इंटीग्रेशन आप जीरो से ए तक वाई डी एक्स, यही होता है वाई डी एक्स। वाई की वैल्यू आपको क्या निकला है, फोर तो है, फोर ऑलरेडी लिखेंगे। वाई का वैल्यू आपको क्या निकला है, वाई का वैल्यू आपका जो निकला है बी बाई ए, तो इंटीग्रेशन आप जीरो से ए तक बी बाई ए और अंडर रूट में a square, a square minus x square, clear, और यहाँ पर आपका डी एक्स, ठीक है, यही होता है, यही आपको आपको यहाँ पर करना भी है, ठीक है, इतना क्लियर। चलिए I hope यहाँ तक क्लियर हुआ होगा। अब यहाँ बी बाई ए जो है कांस्टेंट है, इसको बाहर कर लेंगे तो क्या हो जाएगा, four b by a, four b by a integration आप जीरो से लेकर ए तक अंडर रूट में क्या हो जाएगा आपका a square minus x square d x, clear. अब इंटीग्रेशन आप a square minus x square का फार्मूला क्या होता है, अभी जस्ट पहले वाले में यूज किए हैं, ठीक है, तो उसको अप्लाई कर दीजिए। तो चलिए अप्लाई करते हैं, ठीक है, चलिए तो अप्लाई जैसे करेंगे तो आपका क्या है फोर बी बाई ए तो आपका क्या है कॉमन है, कॉमन रहने ही देंगे। और क्या है जैसे ही समाकलन करेंगे तो क्या है, समाकलन किसका करेंगे आप, समाकलन आप करेंगे integration of a square minus x square का क्या होता है आपका a square minus x square का जो समाकलन होता है आपका x by two, x by two और अंडर रूट में क्या होता है a square minus x square, a square minus x square minus फिर क्या होता है a square by two, a square by two sine inverse x by a, sine inverse x by a, ये होता है। और जो लिमिट है आपका, लिमिट लगा दीजिए जीरो से लेकर ए तक, क्लियर, लिमिट क्या है जीरो से लेकर ए तक, ठीक है, तो ये आपका लिमिट हो गया, जीरो से लेकर ए तक लिमिट हो गया, क्लियर। चलिए अब क्या करिए, आप upper limit minus lower limit कर दीजिए। तो अपर लिमिट क्या है आपका, अपर लिमिट जो आपका ए है और लोअर लिमिट क्या है जीरो है। तो एक बार एक्स के स्थान पर ए रखिए, एक बार एक्स के स्थान पर जीरो रखिए, तो रख दीजिए। तो four b by a, four b by a bracket में एक्स के स्थान पर ए रखेंगे तो a by two, a by two. अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, जैसे ही आप क्या है यहाँ एक्स के स्थान पर ए रखेंगे, यहाँ एक्स के स्थान पर रखेंगे तो a square minus a square, ठीक है, तो क्या बन जाएगा a square minus a square मतलब जीरो इंटू क्या कर दीजिए यहाँ पर जीरो कर दीजिए, माइनस यहाँ पर क्या है ए स्क्वायर बाई टू, यहाँ पर क्या है a square by two, a square by two, यहाँ लिख दीजिए ए स्क्वायर बाई टू। अब साइन इनवर्स ए का स्थान पर रखेंगे तो क्या हो जाएगा साइन inverse a by a, ठीक है, a by a upper limit हो गया, माइनस होता है लोअर लिमिट, तो माइनस लोअर लिमिट क्या है, minus a four b minus a दोनों में गुणा होगा, तो यहाँ पर भी लिख देंगे हम four b minus b by a bracket में, यहाँ माइनस है तो माइनस रहेगा, ठीक है। अब एक्स स्थान पर जीरो रखेंगे, जैसे यहाँ पर जीरो रखेंगे, यहाँ पर ध्यान दीजिए, जैसे जीरो रखेंगे ये टोटल वैल्यू जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो इसको हम जीरो लिख दिए, माइनस माइनस, ठीक है, माइनस है तो यहाँ पर देखिए माइनस है तो इसको भी माइनस लिख दिए, ठीक है। तो a square by two sine inverse यहाँ एक्स बाई ए थे, या साइन इनवर्स, अब देखिए एक्स के स्थान पे यहाँ जीरो रखेंगे तो क्या निकलेगा, a square by two sine inverse zero by a, मतलब क्या है टोटल वैल्यू आपका जीरो हो जाएगा, तो इसको जीरो, यानी कि इस वाला वैल्यू टोटल जीरो हो जाएगा, ठीक है, यानी लोअर लिमिट वाला वैल्यू टोटल जीरो हो जाएगा। तो आपका आंसर जो आएगा, आंसर क्या आ जाएगा आपका four b by a, four b by a, अब क्या ए बाई टू, ये टोटल वैल्यू जीरो हो गया तो जीरो कर दीजिए, ठीक है, जीरो कर दीजिए, माइनस यहाँ पर क्या बचेगा, एक बचेगा, ठीक है, कट के आपका सिर्फ एक बचेगा, यानी a square by two into into क्या sine inverse one into sine inverse one, clear, यही बचा, क्लियर हुआ ना यहाँ तक, I hope यहाँ तक क्लियर हुआ, ठीक है, ये बचा। अब यहाँ ब्रैकेट लगा दीजिए, यहाँ पर अब ब्रैकेट, अब यहाँ पर क्या करिए, अब जीरो तो निकल ही जाएगा, जीरो में से कुछ निकलेंगे तो कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, जीरो से तो जीरो हट जाएगा, ठीक है। तो बचेगा क्या आपका फोर बी बाई ए, यही बचेगा four b by a, a square by two sine inverse one, क्या बचेगा आपका four b by a, four b by a, और उसके बाद क्या माइनस, माइनस क्या बचेगा आपका, देखिए four b a square by two into a square by two, आपका जो बचा a square by two sine inverse one बचा ना, sine inverse one, sine inverse one को क्या लिख सकते हैं, साइन पाई बाई टू लिख सकते हैं ना, साइन बाई पाई बाई टू। अब पाई से पाई कट जाएगा, पाई से पाई कट गया तो बचेगा क्या आपका four b by a minus a square by two और इंटू पाई बाई टू, यही बचा पाई बाई टू। अब दो दूना चार होता है तो ये चार से चार कट जाएगा, ए से ए भी कट जाएगा, ए से ए भी कट जाएगा, आपका बचेगा क्या, आपका बचेगा ए बी इंटू ए या माइनस ए इंटू पाई बचेगा, मतलब आपका क्या बचेगा, आपका बचेगा आपका pi a b, pi a b, ठीक है। तो और यहाँ पर माइनस, तो लेकिन क्षेत्रफल जो होता है निगेटिव कभी नहीं होता, तो इसलिए हम क्या एरिया जो मेरा निकल के आएगा, एरिया इक्वल टू क्या मिलेगा pi a b, clear, pi a b, तो यही आपका आंसर हुआ, ठीक है। वर्ग इकाई, वर्ग इकाई इसको, ठीक है, यू, वर्ग यूनिट, स्क्वायर यूनिट भी लिख सकते हैं, वर्ग इकाई भी लिख सकते हैं, ठीक है, क्लियर। तो ये आपका आंसर है दीर्घवृत्त वाला, ठीक है। अब जो कल पढ़ाएंगे, कल एक और टॉपिक आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट का है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, ठीक है, इसको मिस तो कभी कीजिएगा नहीं क्योंकि एग्जाम में हर बार पूछता है। कल वाला, जैसे कौन सा कल वाला, कल कौन सा जो दो इक्वेशन जैसे x square equal to four a x वाला और x square equal to four a y वाला, ठीक है, ये y square equal to four a x और क्या है x square equal to four a y के बीच के घेरे क्षेत्र का क्षेत्रफल बताइए। तो इसका फिगर कैसे बनता है, इस तरह से बनता है, कोऑर्डिनेट है और ये वाला थोड़ा सा यूँ बनेगा, ठीक है, इस तरह से। इस भाग का क्षेत्रफल हम कैसे निकालेंगे कल इसके नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे, क्लियर। तो I hope ये सभी क्लियर हुआ होगा कॉन्सेप्ट, ठीक है।
आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताएं, क्योंकि आपके लिए देखिए लिख लिख कर पढ़ाया जा रहा है, ठीक है। तो इम्प्रूव किया गया है, कुछ सुधार सुविधाएं की गई हैं, ठीक है। तो बाकी अगर आप लोगों को कोई भी डाउट हो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए। नोट्स का अगर कॉन्सेप्ट ऑफ क्वेश्चन का जो आपको पीडीएफ चाहिए मैथमेटिक्स और मैकेनिक्स का, मैकेनिक्स का नोट्स मिलेगा तो आप इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं, ओनली व्हाट्सअप कर सकते हैं अंठानवे जीरो इकहत्तर संतावन छः सौ बारह, ठीक है। इस पर आप व्हाट्सअप कर सकते हैं और कोई भी क्वेरी हो तो आप telegram में भी कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। बाकी मिलते हैं इसके अनदर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।